हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत वेलकम करती हूँ एक बार फिर से आप सबका। आज हम लोग बनाएंगे स्पाइसी बैंगन फ्राई। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। तो छोटी सी प्लेट में मैंने नमक को ले लिया सबसे पहले, Kashmiri red chilli powder आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, ज़ीरा पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच, कोई भी Vegetable mix masala जो आपको पसंद है वो मैंने डाला है इसमें आधी छोटी चम्मच। एक छोटा नींबू लिया है जिसको आधा काट लिया है और उसका रस मैं इसमें डाल रही हूँ। अब इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स सारे मसालों को और एक बैंगन को अब काट लेते हैं। तो राउंड शेप में हमें काटना है इसे। तो इस तरह से इतने बड़े साइज़ का हम लोग कट कर लेंगे। अब मैं ले रही हूँ बैंगन को और मसालों को। तो मसालों को सब बैंगन के पीसेस के ऊपर इस तरह से लगा देंगे। ये रेसिपी बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है, लेकिन चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो सारे बैंगन में इसी तरह मसालों को मैंने लगा लिया है और सरसों का तेल मैं डाल रही हूँ एक पैन में, क्योंकि अब इसे हम लोग को फ्राई करना है। तो एक एक करके इसे फ्राई करेंगे। तेल के गर्म हो जाने के बाद फ्लेम को कर देंगे लो और ऐसे एक एक करके पीसेस को हम लोग डाल देंगे। और इसे हम लोग को कुक करना है लो फ्लेम में। तो इसके ऊपर मैं कुछ ड्रॉप्स तेल को डाल दे रही हूँ। तो सब बैंगन के पीस, पीसेस के ऊपर थोड़ा थोड़ा तेल मैंने ड्रॉप्स से डाल दिया है। जब एक तरफ इस तरह से पक जाए, दूसरे तरफ में इसे हम लोग पलट देंगे और दूसरे साइड में भी इसे हम लोग को तलना है। तो दूसरे साइड में भी हम लोग लो फ्लेम में ही इसे पका रहे हैं। तो हमारा जो बैंगन फ्राई है वो बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए, इसे आप चावल के साथ सर्व करिए तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में।
तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिए, बहुत ईजिली बन जाने वाली रेसिपी है। तो रेसिपी अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल जाए। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.